जयपुर सिविल लाइंस में पुलिस ने बाबा का घेराव किया, जहां डॉक्टर Kirodi Lal Meena पहुंचे थे मंत्री Vishvendra Singh से मिलने। दौसा से जुड़े पानी की समस्या के मुद्दे पर मिलने दौसा के प्रभारी मंत्री हैं Vishvendra Singh. पुलिस ने डॉक्टर किरोड़ी के सिविल लाइंस जाने पर अघोषित प्रतिबंध लगाया हुआ है। वैसे भी मंत्री Vishvendra Singh का निवास सीएमआर के सामने है और किरोड़ी बाबा की जनहित के मुद्दों पर आंदोलनकारी छवि हमेशा से रही है। इसी के चलते पुलिस में किरोड़ी बाबा के सिविल लाइंस पहुंचने पर भय भी रहता है और आज भी जैसे ही बाबा पहुंचे सिविल लाइंस पुलिस ने मंत्री निवास का घेराव कर लिया। अब खुद मंत्री Vishvendra Singh किरोड़ी बाबा को छोड़ने के लिए बाहर जाएंगे।
जिला दौसा के प्रभारी हैं और जिला दौसा में महीने भर पहले पीने के पानी की भयंकर समस्या हुई थी। सात आठ दिन में पानी आता था, तो हमने वो मटका फोड़ो आंदोलन किया था। माननीय मंत्री जी का मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि खुद वहाँ पर पहुँचे, पीएचईडी के एडिशनल चीफ इंजीनियर गए, कलेक्टर साहब सब ने मिलके कीनली उस मामले को अटेंड किया और पानी की स्थिति सुधर गई, काफ़ी सुधर गई और उसके बाद फिर बिगड़ गई। तो उस दृष्टि से मैं माननीय माननीय मंत्री जी को फिर दोबारा आ, मामला ध्यान में लाने के लिए आया था, संज्ञान में लाने के लिए। आने से पहले मैंने पुलिस के एक अधिकारी भरतलाल मीणा की जानकारी दे दी थी कि मैं, क्योंकि मैं जब भी सिविल लाइन में आता हूं तो पुलिस चारों तरफ से बैरिकेड लगा देती है, मेरे को मंत्रीगणों से मिलने नहीं देती, यहाँ आने नहीं देती। तो मैंने उनकी जानकारी में डाल के मैं आया, फिर भी बड़ी मात्रा में पुलिस चारों तरफ लगा रखी है। और हालात ये है कि मंत्री जी से मिलने में काफ़ी दिक्कत आई, बहुत मशक्क़त के बाद मैं अंदर मंत्री जी के पास घुसा हूँ और अब भी चारों तरफ से पुलिस ने घेर रखा है। ऐसा मेंटल टॉर्चर मैंने कभी नहीं देखा। गहलोत साहब को मैं आपके चैनल के जरिए निवेदन करना चाहूँगा कि लोकतंत्र में आंदोलन करने का अधिकार है। आंदोलन में हम कोई गलती करते हैं, गड़बड़ करते हैं तो बेशक पुलिस कार्रवाई करे, कानून को तोड़ते हैं तो, लेकिन मंत्री जी से मिलना और मेरे इलाके की समस्या रखना, चूंकि मेरे इलाके के प्रभारी हैं तो मेरा दायित्व बनता है, धर्म बनता है। उस दृष्टि से मैं मंत्री जी के पास आया और मैं बड़े पीड़ा में हूँ। मंत्री जी को भी ये कह रहा हूँ कि इस व्यवस्था में सुधार होना चाहिए। इस ढंग से मानसिक रूप से मेरे को प्रताड़ना मिल रही है, ये किसी भी स्थिति में ठीक नहीं। ये अघोषित इमरजेंसी की तरह है कि मैं एक जिम्मेदार मंत्री से मिलूं तो चारों तरफ से पुलिस घेर ले। यहाँ तक भी मेरे को जानकारी मिली है कि आप आए तो आपको भी पुलिस ने नहीं आने दिया, घेर लिया। और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा मंत्री जी ने, यहाँ चारों तरफ मंत्री जी के मकान पे भी पुलिस लग गई, मंत्री जी आपको लेके आए और मंत्री जी संवेदनशील हैं और मेरे इलाके की जो समस्या है उस पर निश्चित रूप से कॉग्निजेंस लेंगे।
लाइव आ रहा है। देखिए, मैं आपके अभी आपको लेकर के आया, मुझे मालूम है सीएम साहब का आज जोधपुर जाने का प्रोग्राम है, लेकिन मेरे घर के आगे पुलिस की गाड़ी खड़ी कर दी। यहाँ गाड़ी, मैंने अभी मृदुल जी से बात करी है जो डीसीपी साउथ हैं, और हैदर अली जैदी से जो एडिशनल कमिश्नर पुलिस हैं, और उन्होंने कहा साहब रूट लाइनिंग हो रही है। रूट लाइनिंग का मतलब हर 20 या 30 कदम पर एक पुलिस वाला हो। यहाँ तो आपने देखा, आपको ही रोक दिया था जत्था, ये पूरी गली ब्लॉक कर दी। अब यहाँ मुख्यमंत्री जी थोड़ी आ रहे हैं इस गली में। ये मुझे शर्म ला रही है आज कि इस तरीके से एक माननीय सांसद को ट्रीट किया जाए कि वो एक मंत्री से नहीं मिल सके। ये बहुत गलत सिस्टम है पुलिस का। ऐसा कोई कोई ये डकैत हैं कि टेररिस्ट हैं कि क्या है? जो, जो मैंने एक माननीय सांसद जो मेरे साथ सांसद रहे 89 में हम लोग जब से, जब से हमारी वो है, और एक पारिवारिक संबंध है। अगर पारिवारिक संबंध के तहत आप मिलने आ रहे हैं या अपनी समस्या लेकर के आ रहे हैं, इसे किसी को थोड़ी रोक सकते हैं अपन लोकतंत्र में। ये तो एक बिल्कुल आ, पुलिस का बिल्कुल एक तमाशा बना दिया है एक तरीके का। और मुझे मा, मुझे मालूम है मुख्यमंत्री जी अवगत भी नहीं होंगे इस चीज़ से, इसलिए मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ। और मुझे बहुत खेद है कि डॉक्टर इतने senior politician doctor Kirodi Lal ji Meena साहब, उनको मेरे से मिलने से रोका जा रहा, ये क्या बदतमीजी है
अब मंत्री जी आप इतनी तो कृपा करो कि चारों तरफ पुलिस ने बैरिकेड लगा रखी है।
जी। मैं छोड़ के आऊंगा आपको, मैं छोड़ के आऊंगा आपको।
हाँ, बड़ी कृपा होगी, क्योंकि पर कहीं दुर्व्यवहार हो गया, कहीं अपमान हो गया, तो फिर मेरे को फिर सड़क पे बैठना पड़ेगा।
अरे मैं छोड़ के आऊंगा आपको, देखता हूं कौन रोकता है। नहीं ना, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं। मैं आप, आप मेरे घर आए हो और अब सह सम्मान पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी।